आप सभी ने देखा है कि घर पर आपकी माँ सोने की चूडियां और अंगूठी पहन कर पानी में सभी कारे करती हैं सोना धातु जल के साथ कोई अभिक्रिया नहीं करता है जबकि कुछ धातुएं जल के साथ अभिक्रिया करती हैं आज के प्रियोग में हम ये जानेंगे कि कुछ धातुएं ठंडे जल के साथ कुछ धातुएं गरम जल के साथ अभिक्रिया करती हैं जबकि कुछ धातुएं ना तो ठंडे जल के साथ अभिक्रिया करती हैं और ना ही गरम जल के साथ अभिक्रिया करती हैं आज के प्रियोग में हम विभिन्ध-ताप अवस्थाओं में धातू की जल से अभिकरिया का अध्यान करेंगे कुछ धातू है जल के साथ अभिकरिया करके हाइड्रोकसाइड या ओकसाइड बनाती हैं तथा हइडोजन गैस उत्पंद करती हैं यह अभिकरिया ठंडे जल के साथ होगी या गरम जल के साथ या फिर ठंडे एवं गरम जल दौनों के साथ नहीं होगी या धातू की अभिकरिया शिल्ता पर निर्भर करता है। आज के प्रयोग के लिए आवशक सामगरी, सोडियम धातू, मैगनीशियम, जिंक, इनको रखने के लिए पैट्रिडिश, परकनलियां, परकनली स्टेंड, आसुच जल, रेगमाल पेपर, स्पैचुला, फॉर्सेप, चाकू, परकनली पकड, ग्लास रोड, माचेश, बर्नर, तथा फिल्टर पेपर, आप देख रहे हैं कि हमने तीन परकनलियां ली हैं, जिन्हें परकनली स्टेंड पर रखा हुआ है, इन पर नंबर लगे हुए हैं, और इन्हें पहले थंडे जल से एक तिहाई भर लेते हैं, क amar, मेत pigां करने, याई भर बर भर रखा हुआ हैं, तो आफ़ रहाई हैं, वर रखा हैं, अरतो में acceler पर प्रेंगज कमाटन क बन्हें।र हैं, अब इन तीनों परखनलियों में तीनों धातुओं के छोटे छोटे टुकड़े डालेंगे सबसे पहले सोडियम धातु का एक छोटा टुकड़ा डालेंगे जैसा कि आप जानते हैं सोडियम धातु बहुत अधिक किरिया शील होता है यह वायू तथा नमी के साथ अभी किरिया कर लेता है अते इसे किरोसीन में रखा जाता है सोडियम धातु को बहुत ध्यान पूर्वक काम में लेने की आवशकता है इसके एक छोटे टुकड़े को केरोसीन में से निकाल कर फिल्टर पत्र पर रखते हैं और इसको फिल्टर पेपर को मोड कर इसमें लगे हुए केरोसीन को सुखा लेते हैं ताकि सोडियम धातु पर केरोसीन लगा ना रहे अब फॉर्शेप की साहता से इस टुकड़े को बहुत साबधानी पूर्वा पकड़ कर परकनली एक में डालेंगे तथा सोडियम धातु की जल के साथ होने वाली अभी किरिया का अध्यान करेंगे आप देख रहे हैं सोडियम धातु जल के साथ बहुत तीवरता से अभी किरिया कर रही है और एक गैस परकनली के मुख से बाहर निकलती हुई दिखाई दे रही है आपने देखा कि सोडियम ने जल के साथ बहुत तीवरता से अभी किरिया की तथा उसमें अगनी भी उत्पन हो गई इसलिए सोडियम का उप्योग बहुत साबधानी पूर्वक शिक्षक की उपस्तिती में ही करना चाहिए अब दूसरी परकनली में मेगनीशम धातू और तीसरी परकनली में जिंक धातू के छोटे टुकडे डालेंगे मेगनीशम धातू को प्रियोग में लेने से पहले रेगमाल पेपर से साफ कर लेते हैं मेगनीशम धातू को रेगमाल से इसलिए साफ किया जाता है ताकि इसके उपर जमी ऑक्साइड की परत को हटाया जा सके अब इसे परकनली नंबर दो में डालेंगे यह देखने के लिए क्या यह धातू ठंडे जल के साथ अभिकरिया करती है अथवा नहीं आप देख रहे हैं कि मेगनीशम धातू ठंडे जल के साथ कोई अभिकरिया नहीं कर रही है अब परकनली नंबर तीन में जिंक धातू का एक छोटा टुकडा डालेंगे आप देख रहे हैं कि जिंक धातू भी ठंडे पानी के साथ कोई अभिकरिया नहीं कर रही है आपने देखा कि सोडियम धातू ने ठंडे जल के साथ अभिकरिया की जबकि मेगनीशम तथा जिंक धातू ने ठंडे जल के साथ कोई अभिकरिया नहीं की अब हम देखेंगे कि मेगनीशम तथा जिंक धातू गरम जल के साथ अभिकरिया करते हैं अथवा नहीं इसके लिए हम बरनर लेंगे अब परक्नली दो में एक तिहाई आसुद जल भर लेंगे इसे परक्नली पकड से पकड़ कर गरम करेंगे और इतना गरम करेंगे कि यह उबलने लगे जब यह गरम हो जाएगा तब इसमें मेगनीशियम का एक छोटा ठुकड़ा डाल कर देखेंगे कि मेगनीशियम के साथ इसकी अभिक्रिया हो रही है थवा नहीं अब इसमें मेगनीशियम धातु का टुकड़ा डालेंगे आप देख रहे हैं मेगनीशियम की सता पर आपको बुलबले साफ दिखाई दे रहे हैं तथा अभिक्रिया होती हुई इस पश्ट दिखाई दे रही है आपने देखा कि मेगनीशियम ने गरम जल के साथ अभिक्रिया की और इसकी सता पर गैस के बुलबले हमें साफ दिखाई दे रहे थे अब हम परक्नली नंबर तीन में पुना एक त्याही जल लेकर गरम करेंगे इस जल को भी उबलने तक गरम करेंगे फिर इस में जिंक धातू का एक छोटा टुकड़ा डालेंगे तथा यह देखेंगे कि जिंक धातू गरम जल के साथ अभिक्रिया करती है अथवा नहीं यह जल उबल चुका है अब इस में जिंक धातू का एक छोटा टुकड़ा फॉर्सेप की साइता से परक्नली में डालेंगे जिसमें गरम जल रखा हुआ है अब आप देख रहे हैं कि गरम जल के साथ जिंक कोई अभिक्रिया नहीं कर रहा है इसे हम सार्णी के अधार पर भी समझ सकते हैं आपने देखा कि जब परक्नली दो में गरम जल में मैगनीशियम डाला तो मैगनीशियम ने गरम जल के साथ अभिक्रिया की तथा हाइडोजन गैस निर्गमित की जबकि तीसरी परक्नली में कोई अभिक्रिया नहीं हुई अते हम कह सकते हैं कि दोनों धातूओं में मैगनीशियम केवल गरम जल के साथ अभिक्रिया करता है जिंक गरम जल के साथ अभिक्रिया नहीं करता है इस परियोग के द्वारा हमने यह जाना कि सोडियम धातू थंडे जल के साथ अभिक्रिया कर लेती है जबकि मैगनीशियम तथा जिंक धातू थंडे जल के साथ कोई अभिक्रिया नहीं करती है मेगनीशयम धातु गरम जल के साथ अभिकरिया कर लेती है जबकि जिंक गरम जल के साथ भी अभिकरिया नहीं करती है अतर इस प्रयोग के द्वारा हम इन तीनो धातुओं की अभिकरिया शीलता के बारे में बता सकते हैं कि सोडियम धातु जल के प्रती सरवाधिक क्रिया शील है मेगनीशयम की क्रिया शीलता सोडियम से कम है जबकि जिंक की क्रिया शीलता सोडियम तथा मेगनीशयम से भी कम है अर्थात सोडियम सरवादिक किरियाशील, मैगनीशियम उससे कम तथा जिंकी किरियाशीलता सबसे कम है झाल